Hello students, मैं नाम विनीत पांडे, आप देख रहे हैं class 8 mathematics 2 pi classes. बच्चों इस चैनल पे क्लास 8 का मैथमेटिक्स का बहुत ही क्वालिटी कंटेंट आपको मिलेगा। हम सॉल्व कर रहे थे बच्चों exercise 10.3 mathematics में, page number 166 Visualising Solid Shapes. Okay, तो इस वीडियो में स्टार्ट करने जा रहे हैं क्वेश्चन नंबर 4 से। बट इसके पहले के क्वेश्चंस अगर आपको नहीं मिले बच्चों, आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे बच्चों क्लिक करिए, तो इसके पहले के टॉपिक्स भी मैंने पढ़ा है, क्वेश्चन भी आपको वहाँ मिल जाएगा। या आप हमारे चैनल पे नीचे क्लिक करिए, प्लेलिस्ट सेक्शन में जाइए, तो आपको हर एक चैप्टर का प्लेलिस्ट यहाँ पे मिल जाएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। तो बच्चों कह रहा है कि is a square prism same as cube, explain. सुनो, कह रहा है कि जो स्क्वायर प्रिज्म होगा, जो स्क्वायर प्रिज्म होगा क्या वो क्यूब ही होगा, जरूरी है? तो जवाब है नहीं। सुन लो ध्यान से बच्चों, जवाब है, इसका जवाब है नो, नो। जो स्क्वायर प्रिज्म होता है, अब प्रिज्म क्या होता है कुछ लोगों को यही नहीं पता होगा, तो मैं आपको बताता हूं कि प्रिज्म क्या होता है, टेंशन नहीं कोई। सुनो, जो स्क्वायर प्रिज्म होता है वो याद रखिएगा बच्चों, क्यूब भी हो सकता है, ठीक, और क्यूबाइड भी हो सकता है, ठीक है ना। अब सबसे पहले समझो प्रिज्म क्या होता है, तो इसका हम आपको एग्जांपल देते हैं। प्रिज्म क्या होता है, ऐसा पॉलीहेड्रन ये प्रिज्म कहलाता है जिसमें कि आपका जो बेस होता है वो एक पॉलीगन हो और टॉप एक पॉलीगन हो, और बेस और टॉप, ये जो बेस है और टॉप है ये कॉन्ग्रेंट होना चाहिए, ठीक। सुन लो, प्रिज्म में क्या होगा आपका, प्रिज्म की कंडीशन क्या है स्टूडेंट्स, प्रिज्म की कंडीशन ये है कि base and top should be, base and top should be congruent polynomial. Okay students, should be congruent polynomials, ठीक, पॉलीनोमियल कह रहा हूं, I am very sorry, polygons, ठीक है, should be congruent polygons. Okay, polygons क्या होते हैं, जैसे कि ट्रायंगल, रेक्टेंगल, है ना, थ्री या थ्री से ज़्यादा साइड से क्लोज फिगर को पॉलीगन बोलते हैं। तो ये देखो नीचे एक पॉलीगन यहाँ पे आपको दिखाई पड़ रहा है, ये इस तरीके से, ठीक है स्टूडेंट्स, ये क्या है, रेक्टेंगल है, टॉप वाला भी क्या है, रेक्टेंगल आपको दिखाई पड़ रहा है। तो ये इसके कॉन्ग्रेंट है, यानी कि दोनों का एरिया इक्वल है, ठीक। एक तो ये बात होनी चाहिए प्रिज्म में। उसके बाद जो लेटरल सरफेस एरिया है इसका, वो पैरेललोग्राम से मिलकर बना होना चाहिए। I repeat, lateral मतलब किनारे किनारे का, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ठीक है स्टूडेंट्स। ओके, तो जो लेटरल सरफेस एरिया है आपका वो क्या होना चाहिए, पैरेललोग्राम होना चाहिए, ठीक। तो दूसरी इसमें कंडीशन क्या है आपकी, पहली तो कंडीशन ये है कि base and top poly, congruent polygon होनी चाहिए, और दूसरा क्या होना चाहिए, इसका जो लेटरल सरफेस एरिया है, lateral surface area should be parallelogram. ये मैं आपको कई बार बता चुका हूँ। पैरेललोग्राम को लिखने का तरीका, पैरेलल लाइन ड्रॉ कर दोगे, जीएम पैरेललोग्राम, ठीक। अब सुनो, अब प्रिज्म का नामकरण कैसे करते हैं, जो प्रिज्म का बेस होता है, सुन लो, प्रिज्म का जो बेस होता है वही उसका नाम होता है। मतलब बेस में अगर स्क्वायर है तो स्क्वायर प्रिज्म, बेस में अगर रेक्टेंगल है तो रेक्टेंगल प्रिज्म, बेस में अगर ट्रायंगल है तो triangular prism, prism. Okay students, ठीक है। तो ये प्रिज्म की कहानी है, ठीक। जैसे कि बेस में अगर ट्रायंगल है तो मैं आपको बता दूं, देखिए इस तरीके से, ये देखिए बेस में ट्रायंगल है और टॉप पे वही वाला ट्रायंगल है, ये देखो, अब आप क्या करोगे, यहाँ पे आप देख सकते हो आपने इसको ज्वाइन किया, ठीक, इसको ज्वाइन किया, इसको ज्वाइन किया, ठीक है स्टूडेंट्स, ओके। तो इसका ये जो फ्रंट दिखाई पड़ रहा है यही क्या है, इसका बेस है, जो पीछे दिखाई पड़ रहा है इसका टॉप है, इसको घुमा के रख देंगे, ठीक है ना, इसको घुमा के रख देंगे। किस तरीके से घुमा के रखेंगे मैं आपको दिखा देता हूँ, नहीं कुछ बच्चे कंफ्यूज हो जाएंगे, ठीक है ना। देखो किस तरीके से इसको घुमा के रखोगे मैं आपको दिखाता हूँ फटाफट, थोड़ा सा आपका मैं क्लियर कर देता हूँ, क्या पता कुछ बच्चे डायरेक्ट ये वीडियो देख रहे हो, है ना। सो ये तो नहीं, यहाँ पे आप आ जाओ, मैं आपको एक पिक्चर दिखाता हूँ। Okay, um, 43 I think, yes, इसको देखिए बच्चों, इसको मत देखना, ये तो पिरामिड है। ये देखो यही वाला मैंने बनाया हुआ है, अभी ये किस पे रखा हुआ है, रेक्टेंगल बेस पे। तो इस ये ऐसा था, है ना, इसको घुमा के हमने ट्रायंगुलर बेस पे रख दिया। तो ट्रायंगल इसका बेस है, टॉप इसका ट्रायंगल है, दोनों कॉन्ग्रेंट है और साइड साइड में पैरेललोग्राम है। ये एक पैरेललोग्राम है, ये वाले बेस पे, ये वाले बेस पे एक पैरेललोग्राम है और ये वाले बेस पे एक पैरेललोग्राम है, ठीक। तो एक इसका एग्जाम्पल है, ये भी प्रिज्म का एग्जाम्पल है। बहरहाल अब आपको ये सब नहीं देखना है, अब आपको अपने क्वेश्चन पे आना है। ध्यान सुनो, क्वेश्चन पे आपको आना है तो आपको क्या करना है बच्चों, यहाँ पर आपको बेस में क्या करना है, एक स्क्वायर बनाना है, ठीक। तो चलो बेस में एक स्क्वायर बनाएंगे इस तरीके से। मैं आपको प्रिज्म ही बना के दिखा देता हूँ पूरा, दो तरीके के प्रिज्म बनाऊंगा, ध्यान से देखिएगा, ध्यान से देखिएगा स्टूडेंट्स। ये देखिए, ये देखिए। अब बच्चों ध्यान दो जरा, ध्यान दो जरा, क्या ये प्रिज्म है? Yes sir. कौन सा प्रिज्म है? स्क्वायर प्रिज्म। क्यों सर? क्योंकि इसके बेस में देखिए, बेस में क्या है, बेस में स्क्वायर दिखाई पड़ रहा है, ये स्क्वायर है, बेस में ये इस तरीके से आपको क्या दिखाई पड़ रहा है, स्क्वायर। टॉप पे भी आपको क्या दिखाई पड़ रहा है, स्क्वायर। ओके स्टूडेंट्स, यानी कि बेस और टॉप क्या हो गया इसके, कॉन्ग्रेंट हो गए, ठीक। तो बेस और टॉप क्या हो गया इसके, कॉन्ग्रेंट हो गए। और साइड में क्या है इसके, लेटरल सरफेस एरिया है, किसका, रेक्टेंगल का। अगर आप ध्यान से चेक करोगे तो साइड में रेक्टेंगल आपको दिखाई पड़ रहा है, क्योंकि साइड साइड में भी आपको स्क्वायर दिखाई पड़ रहा है और स्क्वायर भी क्या होते हैं, रेक्टेंगल होते हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो ध्यान से चेक करिए, ये देखिए, एक ये वाली बेस पे ये रेक्टेंगल एक खड़ा हुआ है, ठीक, ये वाली बेस पे एक ये रेक्टेंगल खड़ा हुआ है, ये वाली बेस पे एक ये रेक्टेंगल खड़ा हुआ है और ये वाली बेस पे एक ये रेक्टेंगल खड़ा हुआ है। तो साइड साइड में यानी कि लेटरल सरफेस एरिया किस किससे मिलकर बना है, पैरेललोग्राम से, क्योंकि स्क्वायर भी क्या होता है, पैरेललोग्राम होता है। साइड साइड में इसके क्या है, स्क्वायर है। ओके स्टूडेंट्स, और बेस और टॉप क्या है इसके, कॉन्ग्रेंट है। तो ये आपका प्रिज्म के लिए क्वालिफाई कर गया है, लेकिन ये वाला जो प्रिज्म है बच्चों, ये स्क्वायर प्रिज्म है, क्योंकि इसके बेस में क्या है, स्क्वायर है। ओके स्टूडेंट्स, ये क्या है, स्क्वायर प्रिज्म है। और ये जो स्क्वायर प्रिज्म है स्टूडेंट्स, ये आपका क्यूब है, आपको दिखाई पड़ रहा है, क्योंकि इसमें जो है आपका, ध्यान से चेक करो, इसकी हर एक एज, इसकी हर एक एज क्या है, इक्वल है। ओके स्टूडेंट्स, ये देखिए, ये अगर इसका लेंथ एल है तो इसका ब्रेथ भी एल है और इसकी हाइट भी क्या है, एल है, ठीक है। तो ये क्यूब हो गया, यानी कि ये वाला स्क्वायर प्रिज्म क्या हो गया, क्यूब। इसीलिए मैंने आपको बोला कि स्क्वायर प्रिज्म क्या हो सकता है, क्यूब, और क्यूबॉइड भी हो सकता है। कैसे, इसको देखो, ये आपको क्यूबॉइड दिखाई पड़ रहा है, इसकी लेंथ और ब्रेथ तो सेम है, लेकिन हाइट क्या है, अलग है। कहने का ये मतलब है कि अगर प्रिज्म की हाइट अलग हो जाए, सुन लो ध्यान से, अगर प्रिज्म की हाइट, सुन लो, यहां बेस में क्या है, स्क्वायर है, ये देखिए इस तरीके से, यहां बेस में क्या है आपका, स्क्वायर है, और हर एक स्क्वायर के साइड पे क्या खड़ा हुआ है, एक रेक्टेंगल खड़ा हुआ है, यानी कि एक पैरेललोग्राम। ये वाली साइड पे, ये देखिए इस तरीके से पैरेललोग्राम खड़ा हुआ है, ठीक, ये वाले साइड पे एक पैरेललोग्राम यहाँ पे खड़ा हुआ है, ये वाले साइड पे एक पैरेललोग्राम पीछे खड़ा हुआ है, ये वाले साइड पे पैरेललोग्राम यहाँ पीछे खड़ा हुआ है, और बेस में एक स्क्वायर है, टॉप पे स्क्वायर है, बेस और टॉप क्या है, कॉन्ग्रेंट है, और साइड साइड में क्या है, पैरेललोग्राम है। तो ये क्वालिफाई कर रहा है किसके लिए, प्रिज्म के लिए। लेकिन कौन सा प्रिज्म है, ये भी स्क्वायर प्रिज्म है। क्यों, क्योंकि इसके बेस में क्या है, स्क्वायर है। ये भी स्क्वायर प्रिज्म है, क्योंकि हम प्रिज्म का नाम कैसे करते हैं, उसके बेस से, तो बेस में इसमें स्क्वायर है, ठीक है, तो इसलिए स्क्वायर प्रिज्म है। और स्क्वायर प्रिज्म तो है लेकिन क्यूबॉइड है, ध्यान से सुनो, स्क्वायर प्रिज्म तो है लेकिन क्यूबॉइड है, क्योंकि आप क्लियरली बच्चों यहां पर देख रहे हो कि इसकी जो हाइट है, ध्यान से सुन लो, इस प्रिज्म की जो हाइट है, ये वाली जो हाइट है इसकी, ये जो नीचे स्क्वायर रखा हुआ है उस स्क्वायर की साइड से अलग है। इसकी लेंथ एल है, एल, ये एल इंटू एल का स्क्वायर है और ये एच है, समझ गए, ठीक। तो इसका मतलब ये है कि स्क्वायर प्रिज्म आपका क्यूबॉइड भी हो सकता है। इन्होंने बोला था क्या स्क्वायर प्रिज्म हमेशा क्यूब हो सकता है, जवाब है नो। अब ये देखिए इसका आंसर है नो, और आंसर कैसे लिखेंगे एग्जाम में, हम बोलेंगे square prism has a square its base. Square prism में ये भी स्क्वायर प्रिज्म है, ये भी स्क्वायर प्रिज्म, इसके बेस में क्या हो सकता है, स्क्वायर हो सकता है। However its height is not necessarily the same as the size of the square. मतलब समझो, जरूरी नहीं है कि इसकी जो हाइट हो, इसकी जो हाइट हो वो स्क्वायर के साइड के इक्वल हो जाए। चेक कर लो यहाँ, हाइट इसकी एच है, H is not equals to, ये जो स्क्वायर है स्क्वायर के साइड के इक्वल नहीं है, स्क्वायर की साइड एल से दिखाई, एच एल के इक्वल यहाँ पर नहीं। यही बात लिखी है कि however it is not, however its height is not necessarily same as the side of the square, thus square prism can also be cuboid। इसलिए स्क्वायर प्रिज्म जो होता है बच्चों वो क्यूबॉइड भी हो सकता है। ओके स्टूडेंट्स, I think आपको मेरी बात समझ में आएगी, नोट कर लीजिए। Now students लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। अब देखिए कह रहा है verify Euler's formula for these solids. अब ये देखो सॉलिड है, कोई भी सॉलिड होते हैं बच्चों आपके पास, उसके लिए यूलर्स फॉर्मूला आपका वैलिड होता है। अब यूलर्स फॉर्मूला बहुत सारे बच्चों को नहीं पता होगा, तो मैं आपको बता दूं बच्चों, यूलर्स फॉर्मूला मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था do this वाली प्रॉब्लम में, ठीक है। देखिए ये होता है आपका F plus V is equals to E plus two, है ना। F क्या है, नंबर ऑफ फेसेस, V क्या है, नंबर ऑफ वर्टिसेस, E क्या है, एजेस हैं। E को हम पकड़ के इधर लेके आते थे लेफ्ट में, तो यहाँ होता था F plus V और E left में आएगा, इक्वल टू के लेफ्ट में आएगा यहाँ, तो minus E is equals to two. तो ये आपका यूलर फॉर्मूला होता है, ठीक। F plus V minus E is equals to two. अब यही फॉर्मूला हमको फर्स्ट फिगर पे लगाना है, फिर सेकंड फिगर पे लगाना है। अब ध्यान दें बच्चों फर्स्ट फिगर के लिए, चलिए सॉल्व करते हैं सबसे पहले फर्स्ट फिगर के लिए।
सो, यहाँ पे फर्स्ट फिगर में अगर आप आओगे तो यहाँ पर नंबर ऑफ फेसेस कितने, एफ का मतलब जिनको नहीं पता है सुन ले बच्चे, एफ का मतलब कितने नंबर ऑफ फेसेस हैं। वैसे आप हमारी पहले की वीडियोस देख के आइए तो मैंने सारी चीज़ें बहुत डिटेल में बताई हुई हैं। एफ का मतलब कितने फेसेस हैं, वी का मतलब कॉपी में लिख लो कितने वर्टिसेस हैं, और ई का मतलब कितनी एजेस हैं, ठीक। तो चलो फेसेस इसमें कितने हैं, अब ध्यान दो बच्चों, यहाँ पर फेसेस के बारे में अगर बच्चे नहीं समझ पा रहे हैं तो मैं आपको बहुत सिंपल तरीके से बताता हूँ। देखो बहुत सिंपल तरीके से इमेजिन कराता हूँ मैं आपको। देखो बच्चों, ऊपर जो आपको दिखाई पड़ रहा है वो पेंटागन है, उसके फाइव साइड्स हैं, ध्यान से चेक करिए। ये देखिए one side, two side, three side, four side, five. तो जैसा ऊपर पेंटागन है उससे बड़ा साइज का नीचे पेंटागन होगा कुछ इस तरीके से, अगर आप सोच सकते हैं, ठीक। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से वन टू थ्री साइड तो यहाँ पर है, फोर और फाइव ऐसे कुछ होगा नीचे, ठीक है स्टूडेंट्स। तो देखिए होता क्या है, मैं आपको बताऊं कि जितने आपको यहाँ साइड दिखाई पड़े वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक, बेस में भी फाइव साइड होंगे। तो पता है एक साइड पे एक सरफेस खड़ा रहता है, याद रखिएगा, एक साइड पे एक सरफेस, देखो ये वाला खड़ा है, फिर दूसरी साइड पे दूसरा सरफेस खड़ा हुआ है, ठीक, फिर ये वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है, इसको यहाँ शायद ज्वाइन किया होगा यहाँ कहीं से ऐसे, है ना। तो एक साइड पे एक सरफेस होता है, एक साइड पे ऐसे पीछे एक सरफेस है, ये वाली साइड पे सामने से एक सरफेस है, ये वाली साइड पे एक सामने से एक सरफेस है, ये वाली साइड से एक सामने से यहाँ से सरफेस है। शायद आप विजुलाइज ना कर पा रहे हो, फिर से मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। ओके स्टूडेंट्स, ये कुछ इस तरीके से होगा। यहाँ पे देखो डॉट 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 डॉट, ये ऐसे, ये ऐसे, ठीक। तो इसको यहाँ ज्वाइन किया गया होगा, ठीक, और यहाँ से एक लाइन आ रही होगी, यहाँ ज्वाइन किया गया होगा। ये टोटल फाइव साइड है, नीचे भी वन टू थ्री फोर फाइव, ओहो सिक्स हो रही हैं ये तो, सिक्स हो रही हैं, रुक जाओ, सिक्स हो रही हैं ये तो। देखो थ्री तो है पहले से, टू और बनानी है ना, तो इमेजिन करते हैं टू किस तरीके से बनाएंगे। एक इसके लिए जाएगी और एक इसके लिए, बस सिंपल, यस। ये एक लाइन यहाँ से आ रही होगी, मैं कलर चेंज करके आपको दिखा देता हूँ स्टूडेंट्स। यहाँ से एक लाइन आ रही होगी, ये ऐसे, ठीक, और ये यहाँ से, ठीक, ऐसे। अब आपको दिख रहा है बेस में यहाँ से थोड़ा सा बेंडिंग होना चाहिए, थोड़ा सा मेरे लिए भी डिफिकल्ट है बनाना बच्चों। Let me check it again. Okay, आपको विजुअलाइज कराने के लिए मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये कुछ इस तरीके से हो। यहाँ तक मैं अगर ले आऊँ इसको तो मेरे ख्याल से सही रहेगा। और अब अब शायद आपको दिखाई पड़ रहा होगा, ठीक है ना। ओके, हालांकि रेगुलर पेंटागन नहीं है ये, कोई बात नहीं। और इसको यहाँ से ज्वाइन किया होगा, ठीक।
यहाँ से ऐसे, ओहो भाई चल जा चल जा, यहाँ से ये लीजिए। अब आपको ये दिखाई पड़ रहा होगा चल क्या रहा है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो मैंने आपको ये बोला कि बेस में भी इसके पेंटागन है, फाइव साइड से, वन साइड, टू साइड, और ये थ्री साइड, ये फोर साइड, ये फाइव साइड, ठीक। और एक एक साइड पे एक एक फ्लैट सरफेस खड़ा हुआ है, है ना। ये देखो, ये वाले साइड पे एक सरफेस ये खड़ा है, फ्लैट सरफेस सामने, जो कि क्वाड्रिलेटरल है, इस पे खड़ा हुआ है, ये क्वाड्रिलेटरल है। पी देखो ये वाला जो साइड आपको दिख रहा है डॉटेड से, इस पे पीछे खड़ा हुआ है क्वाड्रिलेटरल है, और ये वाले साइड पे एक इधर क्वाड्रिलेटरल खड़ा हुआ है, ठीक है स्टूडेंट्स, ओके। तो ये चीज़ें, तो टोटल कितने फेस हो गए बच्चों, इसके हो गए टोटल फाइव फेस। कहने का ये मतलब है कि जितना भी आपको टॉप पे पॉलीगन में साइड दिख रहा होता है, टॉप पे या बेस पे, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच, फाइव साइड दिख रहे हैं ऊपर और नीचे फाइव साइड दिख रहे हैं, तो उतने ही साइड साइड में फेसेस हो जाएंगे। सुन लो, जैसे कि ये देखो, ये क्यूबॉइड आपने देखा हुआ था, ये भी पॉलीहेड्रन था आपका, ठीक है स्टूडेंट, सॉलिड फिगर था। तो इसमें देखो बेस में कितने साइड दिख रहे हैं, एक दो, है ना, बेस में एक, भाई ये इसका ऐसा खड़ा कर दो, ये इसका बेस है, तो बेस में one side, two side, three side, four side, four side थे। तो ये वाले साइड पे एक फ्लैट सरफेस खड़ा था, ये वाले साइड पे एक फ्लैट सरफेस खड़ा था, ये वाले साइड पे एक फ्लैट सरफेस खड़ा था, ये वाले साइड पे एक फ्लैट सरफेस खड़ा था, समझे ना। इस तरीके से जो साइड साइड में जो लेटरल सरफेस एरिया होते हैं वो कितने फ्लैट सरफेस होते हैं इसमें क्यूबॉइड में फोर, यानी कि जितने नीचे वाले पॉलीगन में साइड होते हैं, नीचे जो पॉलीगन है यहाँ रेक्टेंगल है उसमें फोर साइड है, तो आपको one two three four, four flat surface side में मिलेंगे। अगर बेस में पेंटागन है, अगर बेस में क्या है पेंटागन है, यानी कि बेस में ऐसा पॉलीगन बैठा हुआ है जिसमें फाइव साइड है, तो साइड साइड में आपको फाइव फेसेस मिलेंगे, समझ गए, ठीक। अगर नीचे हेक्सागन होता तो आपको साइड साइड में सिक्स फेसेस मिलते। तो बहरहाल इसमें आपको साइड फेसेस कितने मिलेंगे, मैं लिख दे रहा हूं यहां पर, साइड साइड में इसमें फाइव फेसेस मिलेंगे। यहां पर आपको जो साइड में फेसेस मिलेंगे वो हो गए सिक्स, नहीं I am very sorry, कितने मिलेंगे, फाइव साइड है इसके, तो फाइव फेसेस मिलेंगे साइड, फाइव साइड फेसेस इसमें। एक टॉप पे है बच्चों, चेक कर लीजिए, ठीक, ये देखिए ये एक टॉप पे पेंटागन है, तो एक टॉप पे मिलेगा आपको और एक मिलेगा आपको बेस पे, ठीक, एक मिलेगा आपको कहां, बेस पर। ओके स्टूडेंट्स, तो टोटल आपके कितने हो गए बच्चों, साइड फेस हो गए टू, टॉप एंड बॉटम हो गए टू, टॉप एंड, इस तरीके से मैं इसको लिख देता हूं, टॉप फेस कितने हो गए, यहां फेसेस कर दो वन, और बॉटम फेस कितने हो गए यहां पर, बॉटम फेस भी हो गए यहां पर कितने, वन, सबको ऐड कर दो तो टोटल फेस कितने हो जाएंगे यहां पर, total faces, total number of faces बच्चों कितने हो गए, five plus one, six plus one, seven, ये लीजिए, ठीक। तो इस तरीके से जो एफ की वैल्यू हो गई सेवन, एफ क्या होता है, टोटल नंबर ऑफ फेसेस होते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। तो एफ आ गया। अब वर्टिसेस, वर्टिसेस बहुत ईजी बच्चों, आप देख सकते हो यहाँ से।
वर्टिसेस क्या होते हैं, जहां पे टू, जहां पे टू या टू से ज्यादा एजेस आके मिलती हैं। तो ये वाली एज, ये वाली एज, ये वाली एज यहाँ मीट कर रही, ये फर्स्ट वर्टेक्स है। अब आपको वर्टेक्स तो पता ही होगा। ये सेकंड वर्टेक्स है, ठीक, ये इसका थर्ड वर्टेक्स है, ठीक, ये इसका फोर्थ वर्टेक्स है, ये इसका फिफ्थ वर्टेक्स है। पांच हो गए नीचे, पांच हो गए ऊपर, ये सिक्स्थ है, ये सेवन्थ हो गए, ये एट्थ हो गया, ये नाइन्थ हो गया और ये हो गया टेंथ। यानी कि वी की वैल्यू, वर्टेक्सेस कितने हो गए टोटल टेन, तो टेन वर्टेक्सेस हो गए इसके। ओके स्टूडेंट्स, इसके बाद आपको क्या चाहिए, नंबर ऑफ एजेस चाहिए, ई की वैल्यू है ना। एज क्या होते हैं, जितने भी लाइन सेगमेंट दिखाई पड़ रहे हैं वो आपको एजेस होते हैं वो आपके, ठीक। तो एजेस की वैल्यू बच्चों काउंट कर लेते हैं, देखो बहुत आराम से डायरेक्टली आप काउंट कर सकते हो। ऊपर फाइव एजेस हैं, देख लो ना, ये one two three four five, top surface में फाइव और फाइव आपके बेस में, ठीक, फाइव टॉप में, फाइव बेस में, फाइव ही एज इसके किनारे, फाइव ही एजेस के किनारे किनारे होंगे। जैसे कि ध्यान से करो, इसमें इसमें बेस में कितने थे, four, one two three four, top में कितने थे, वन टू थ्री फोर, और साइड में भी तो फोर है, one edge two edge three edge four edge, ये क्यूबॉइड में होता था। यहां पर भी तो ये हालत है, फाइव बेस में, फाइव टॉप में और फाइव किनारे किनारे साइड साइड में। देख लो, मैं आपको अलग अलग कलर से दिखा सकता हूँ। बेस में देखिए वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक, इसी तरीके से टॉप में हो गए five, one two three four, देखिए one two three four five, तो फाइव प्लस फाइव कितना हो गया, टेन हो गया, ठीक। और साइड में भी तो फाइव है, ये देखिए, ये वाला वन, ये वाला टू, ये वाला थ्री, ये वाला फोर और ये देखिए पीछे से आ रहा है ये फाइव। ओके स्टूडेंट्स, तो इस तरीके से फाइव प्लस फाइव टॉप पे, फाइव बेस पे, फाइव किनारे किनारे, टोटल हो गए five plus five plus five, यानी कि फिफ्टीन हो गए टोटल, ठीक। ये देखिए, अब हम निकालेंगे F plus V minus E की वैल्यू, ठीक है स्टूडेंट्स, चलो निकालते हैं पार्ट वन के लिए। F plus V minus E कितना आना चाहिए, टू आना चाहिए, देखते हैं। F की वैल्यू कितनी है, रखिए सेवन, प्लस V की वैल्यू कितनी है टेन, ओके, माइनस E की वैल्यू कितनी है फिफ्टीन, ये लीजिए। तो सेवन प्लस टेन कितना होता है सेवनटीन और माइनस फिफ्टीन, अब बताइए सेवनटीन माइनस फिफ्टीन कितना होता है, टू होता है। तो इस तरीके से बच्चों यहां पर पार्ट वन में यूलर फॉर्मूला वैलिड हो गया, क्यों, क्योंकि F plus V minus E is equals to two, hence Euler's formula is valid in the this solid figure. अब यहां पे आ जाइए बच्चों, यहां पे तो अब आप आराम से सोच सकते हो, ध्यान से चेक कर लो बच्चों। अगर मैं यहां फेसेस की बात करूं तो फेस की वैल्यू कितनी हो जाएगी, चेक कर लीजिए। सबसे पहले आप ये देखो कि ऊपर आपको कितने फेस दिखाई पड़ रहे हैं, टॉप पे फोर दिखाई पड़ रहे हैं, फोर रेक्ट, फोर ट्रायंगुलर फेसेस हैं। काउंट करिएगा, मैं लिख रहा हूं, फोर तो हो गए इसमें क्या, ट्रायंगुलर फेसेस, ठीक। पहली बात देख लो जरा, देख लो ना भाई, ये देखो ना, ये ये देखो ना बेस, ये बेस क्या है, स्क्वायर है यहाँ पे ये वाला। तो अगर बेस स्क्वायर है तो स्क्वायर के एक साइड पे एक ट्रायंगल खड़ा हुआ है, दूसरे साइड पे दूसरा ट्रायंगल, तीसरे साइड पे तीसरा, चौथे साइड पे फोर्थ ट्रायंगल, देख सकते हो। देखो ये वाले साइड पे ये ट्रायंगल खड़ा हुआ है, ठीक, ये वाले साइड पे ये वाला ट्रायंगल खड़ा हुआ है। इसी तरीके से पीछे वाले साइड पे पीछे से एक ट्रायंगल खड़ा है, ये वाले साइड से लेफ्ट हैंड साइड से एक ट्रायंगल खड़ा हुआ है, यानी कि टोटल हो गए फोर ट्रायंगुलर फेसेस, ठीक है। तो फोर तो हो गए आपके ट्रायंगुलर फेसेस, ठीक। उसके बाद ध्यान से चेक करो बच्चों, फिर इसके लेटरल में, इसके किनारे किनारे जो खड़े हुए सरफेस हैं वो four triangle, four rectangular faces आपको दिखाई पड़ रहे होंगे, या हाँ फोर रेक्टेंगुलर फेसेस, एक ये वाला, एक ये वाला, एक ये वाला, एक ये वाला, यानी कि फोर हो गए साइड में, फोर हो गए। R E C T, R E C T का मतलब रेक्टेंगुलर फेसेस। अब सुनो ये हो गए, अब सुनो कुछ बचा, हाँ बच गया, क्या बेस में भी तो एक स्क्वायर बैठा हुआ है, ये वाला फेस नहीं लोगे क्या, ठीक है, ये भी तो लोगे, नहीं है। टॉप पे फोर ट्रायंगुलर, साइड साइड में फोर रेक्टेंगल फेस है, और बेस में, बेस में क्या है, वन स्क्वायर फेस है। अब सुनो कुछ बच्चे कंफ्यूज हो रहे होंगे, क्या मैं बताऊं, कुछ बच्चे इसको भी काउंट कर रहे हैं ना, ये वाले फेस को भी तो ले रहे होगे आप, भैया इसको कहां ले लोगे, ये सॉलिड फिगर है, क्वेश्चन पढ़ लो, क्या सॉलिड फिगर में छेद करके अंदर घुस जाओगे? ये सॉलिड टॉय है, कोई खिलौना है इस तरीके से, सॉलिड प्लास्टिक का बना एकदम सॉलिड इसमें भरा हुआ है, क्या अंदर घुस जाओगे? ठीक, ये सरफेस तो नहीं मिलेगा ना आपको, अंदर तो घुस नहीं जाओगे खिलौने को तोड़ के, ठीक है। तो इस तरीके से आपको केवल ये फोर ट्रायंगल लेना है, बेस वाला, बेस वाला क्यों ले रहा हूं, बेस वाला तो यहाँ नीचे से टच करने में मिल रहा है ना, इसके ऊपर तो ऐसे ट्रायंगल खड़े, एक ट्रायंगल इधर से, एक इधर से, एक इधर से, भैया ये वाला सरफेस तो खत, मतलब छुप गया ना अंदर, ये थोड़ी ना मिलेगा, ये तो सॉलिड पूरा हो गया, ठीक। यहां मटेरियल भरा हुआ है अंदर, ये इसमें प्लास्टिक भरी हुई है पूरी, ये सब ऐसे, ठीक है ना, तो इसमें थोड़ी ना पहुंच जाओगे पीएलए स्क्वायर में, ठीक है। तो ये वाले स्क्वायर को आपको काउंट नहीं करना है, ओके। तो ये वाला इसमें नहीं आएगा, ध्यान रखिएगा। वही सरफेस है जो बाहर एक्सपोज रहते हैं, जो बाहर से आपको दिखते हैं, जिसपे बाहर से आप पेंट कर सकते हो ब्रश से, अंदर थोड़ी ना घुस जाओगे इसमें पेंट करने के लिए, ये वाले स्क्वायर में, ठीक है स्टूडेंट्स, बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? इसमें थोड़ी ना घुस, घुस के अंदर पेंट करोगे। तो पेंट आप अगर मैं पूछूं कहां कहां कर सकते हो, बस वही सरफेस लेने आपको, फोर ट्रायंगल पे, इसके साइड में फोर रेक्टेंगल, और बेस में जो बाहर से जाओगे, जब नीचे से जाओगे इसमें तो नीचे से पेंट करोगे बेस में स्क्वायर में, ठीक। सो अब इसके टोटल फेसेस कितने हो गए, यहां से आप देख सकते हो फोर प्लस फोर एट, ठीक है, four plus four eight, eight plus one nine, nine faces हो गए। वर्टिसेस आपको बच्चों साफ साफ दिखाई पड़ रहे होंगे, वन वर्टेक्स, ठीक है, two vertex, three vertex, four vertex, five vertex, तो ये हो गए six vertex, seven vertex, eight vertex और नाइन वर्टेक्स, यानी कि वर्टेक्स की वैल्यू कितनी हो गई यहां पर आपकी, नाइन हो गई, ठीक। उसके बाद एजेस, तो एजेस मैं आपको दिखाऊंगा, एजेस, एजेस बच्चों ध्यान से चेक करना, ऊपर वाली एजेस को मैं ब्लू कलर से दिखा रहा हूँ, one edge, two edge, three edge, four edge, four तो ये हो गई, ठीक, तो फोर तो ये हो गई ब्लू कलर से। और प्लस अब मैं आपको दिखाता हूँ मजेंटा कलर से, फोर यहाँ पे हो जाएंगी, ये वाली एक ये हो गई, वन टू थ्री फोर, तो फोर तो हो गई मजेंटा कलर से। और प्लस अब बेस में भी ये देखिए मजेंटा कलर से दिखा रहा हूँ, वन टू थ्री फोर, तो फोर हो गई बेस में। और, और प्लस अब यहाँ पे मैं आपको ब्लैक कलर से दिखा रहा हूँ, ये देखो ये वाली वन एच, ये वाली वन एच और ये वाली वन एच और ये वाली वन एच, तो सारी के सारी अब कवर हो चुके हैं। तो एजेस की वैल्यू यहाँ टोटल कितनी आ गई, four plus four plus four plus four कितना हो जाएगा, सिक्सटीन है ना, फोर को फोर टाइम्स ऐड करो सिक्सटीन, तो सिक्सटीन एजेस हैं। अब हम यूलर फॉर्मूला इसके लिए लगाने जा रहे हैं, चेक कर रहे हैं कि यूलर फॉर्मूला वैलिड है कि नहीं है। ओके स्टूडेंट्स, चलिए सो पार्ट टू में हमने लगाया F plus V minus E, इसकी वैल्यू टू आनी चाहिए। देखते हैं एफ कितना है, एफ का वैल्यू है नाइन, तो नाइन प्लस we कितना है, वी आपका nine, okay minus E, E कितना है सिक्सटीन है, ठीक, तो नाइन प्लस नाइन एटीन और eighteen minus sixteen, eighteen minus sixteen क्या होता है, टू होता है। तो इस तरीके से सेकंड के लिए भी यूलर फॉर्मूला आपका वैलिड है, F plus V minus E equals to two आ रहा है। ओके स्टूडेंट्स, नोट कर लीजिए। Now students लेते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन, कह रहा है using Euler's formula find the unknown. अब देखो ये एक टेबल आपको दी हुई है, फेस, यहाँ पे फेस निकालना है, ठीक है ना। देखो ये फर्स्ट कॉलम आपको देखना है इस तरीके से, फेस, फेस की वैल्यू कितनी है नहीं पता, वर्टिसेस कितने सिक्स है, ठीक, एजेस कितने ट्वेल्व, मतलब पहले टेबल आप पढ़ना सीखो। कहने का ये मतलब है किसी फर्स्ट टोटल आपके पास one polyhedron, second polyhedron, third polyhedron, total three polyhedron दिए हैं। फर्स्ट पॉलीहेड्रन का कॉलम है ये वाला, और ये आपका कोई सेकंड पॉलीहेड्रन है उसका ट्राई, उसका कॉलम है, और ये कोई पॉलीहेड्रन या कोई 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 सॉलिड फिगर होगा, कोई भी सॉलिड फिगर होगा, ये आपका थर्ड सॉलिड फिगर का कॉलम ये वाला दिया हुआ है। तो ध्यान दें, पहले तो टेबल पढ़ना सीखें, ठीक। तो पहले हम फर्स्ट कॉलम के लिए कर रहे हैं, ठीक। चलिए फर्स्ट कॉलम के लिए बच्चों एफ की वैल्यू नहीं पता तो एफ को एफ रहने दो, ये आपको पता करना है यहाँ पर। We vertices का वैल्यू बात समझो जिन बच्चों को नहीं पता है, एफ कैपिटल एफ से हम फेसेस को दिखाते हैं, वर्टिसेस को हम वी से दिखाते हैं और एजेस को हम ई से दिखाते हैं। वर्टिसेस को हम वी से दिखाते हैं स्टूडेंट्स, ओके, और एजेस को हम ई से दिखाते हैं, ठीक। सो यहाँ पर वी की वैल्यू कितनी हो गई, फर्स्ट कॉलम में जाइए और वी के सामने क्या लिखा है सिक्स, तो सिक्स है। एज की वैल्यू कितनी है ट्वेल्व है, ठीक है। चलो अब यहां से फेसेस की वैल्यू निकालोगे तो यूलर फॉर्मूला क्या होता है बच्चों, यूलर फॉर्मूला होता है आपका F plus V minus E is equals to two. बस अब इसमें फॉर्मूला में वैल्यू रखो, एफ की जगह तो एफ को ही कॉपी कर लेंगे, प्लस की जगह हम प्लस को कॉपी करेंगे, वी की जगह हम किसको कॉपी करेंगे, सिक्स को कॉपी करेंगे, माइनस ई, ई की जगह हम किसको कॉपी करेंगे, ट्वेल्व को कॉपी कर लेंगे, ठीक, is equals to में टू लगा हुआ है। अब यहाँ ध्यान दें, एफ तो ऐसे ही रहेगा। अब देखो सिक्स माइनस ट्वेल्व कितना होता है, माइनस सिक्स, इतना पता है भाई, देख लो ना, सिक्स कैसा है पॉजिटिव, ट्वेल्व कैसा है negative, plus minus minus sign लगेगा बड़े नंबर का, यानी कि ट्वेल्व में सिक्स माइनस कर दो, लेकिन साइन लगेगा बड़े नंबर का। सिक्स और ट्वेल्व में से बड़ा कौन, ट्वेल्व, ट्वेल्व का sign negative negative, minus six is equals to two, ठीक। अब ध्यान दें बच्चों, नेक्स्ट स्टेप में क्या करोगे, ये जो माइनस सिक्स है इसको राइट हैंड साइड भेजोगे तो माइनस किसमें चेंज जाएगा, प्लस में, तो एफ की वैल्यू कितनी आ जाएगी, राइट में जाएगा माइनस सिक्स, तो टू में जाके ऐड हो जाएगा, सिक्स प्लस टू यानी कितना हो जाएगा एट। तो इस तरीके से बच्चों पार्ट वन में एफ की वैल्यू कितनी आ रही है, एट आ रही है, ठीक, यानी कि इसमें कितने फेसेस हैं, एट है। चलो यहीं पे फिल कर देते हैं, तो पार्ट वन का आंसर कितना आ रहा है, एट आ रहा है, ठीक। चलो फटाफट वीडियो पॉज करके इसको कॉपी कर लीजिए, फिर मैं यहीं पर आपको पार्ट टू करके दिखाऊंगा। ओके स्टूडेंट्स, नोट कर लें बच्चे, फटाफट नोट कर लिया। चलो अब देखते हैं पार्ट टू, यानी कि जो सेकंड कॉलम है इसको हम फिल करेंगे, ठीक। चलिए सो यहां से देखो बच्चों, सेकंड के लिए आपका क्या है, फेस कितने दिए हुए हैं, फाइव, ठीक, ये सेकंड के लिए मैं कर रहा हूँ। फेस है आपके यहाँ पर फाइव, वर्टिसेस है आपके नहीं पता आपको, वी का वैल्यू आपको निकालना है यहाँ पर, ठीक। ई का वैल्यू कितना है, नाइन है, ई का वैल्यू कितना है यहाँ पर, नाइन है। फॉर्मूला लगा देंगे, क्या होता है Euler's formula, F plus V minus E is equals to two. F की जगह आप कितना रखोगे, फाइव प्लस वी आपको निकालना है, वी की जगह वी रहेगा, माइनस ये वाला माइनस कॉपी कर दिया, ई की जगह कितना लिखोगे, नाइन लिखोगे, is equals to में क्या आ गया, टू आ गया। अब ध्यान दें स्टूडेंट्स, ध्यान दें, सबसे पहले आप एक काम कर लो, फाइव प्लस we और ये माइनस नाइन को राइट में भेज दो, तो माइनस नाइन राइट में जाके टू में ऐड हो जाएगा, टू प्लस नाइन हो जाएगा, ठीक। फिर नेक्स्ट स्टेप में five plus V is equals to two plus nine हो जाएगा इलेवन। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप में बच्चों देखो, आप फाइव प्लस वी लिखो या वी प्लस फाइव लिखो, बात क्या है सेम है, तो v plus five is equals to कितना हो गया इलेवन, ठीक। फाइव प्लस वी लिखो चाहे वी प्लस फाइव, तो मैंने वी प्लस फाइव लिख दिया, प्लस फाइव को उधर भेजोगे तो v is equals to कितना हो जाएगा इलेवन, और प्लस फाइव इधर जाएगा तो माइनस फाइव, ठीक। तो v की वैल्यू कितनी आएगी, इलेवन माइनस फाइव कितना होता है, सिक्स होता है। तो कितने वर्टिसेस हैं सॉलिड फिगर में, सिक्स हैं। तो यहाँ पे हम क्या फिल करेंगे, सिक्स फिल करेंगे, ठीक है। वीडियो पॉज करके बच्चों उसको नोट कर लीजिए, फिर मैं आपको थर्ड पार्ट बताता हूँ। नोट कर लीजिए स्टूडेंट्स, इसका थर्ड पार्ट देखेंगे बच्चे। फेस कितने दिए, ट्वेंटी, ओके। Now vertices कितने दिए हुए, ट्वेल्व। Now edges कितनी दिए हुए नहीं पता, ओके। अब सुनो, लगा दो यूलर्स फॉर्मूला, क्या मैंने सही किया, चेक कर लो। थर्ड कॉलम के लिए फेस कितना है ट्वेंटी, थर्ड कॉलम के लिए वर्टिसेस कितने ट्वेल्व और एजेस कितने नहीं पता, ठीक। फॉर्मूला लगा देंगे, क्या था, F plus V minus E is equals to two. अब ध्यान दें स्टूडेंट्स, यहाँ से आपको कंफ्यूज नहीं होना है। देखो एक बात मैं आपको बताना चाहता हूँ, देखो आपको ई की वैल्यू निकालनी, यस सर, तो आप एक काम करो ना, आप माइनस ई को ही उधर भेज दो, यस सर, यस सर, ठीक। तो f plus we, जब भी ई की वैल्यू पूछेगा ई को उधर भेज दो, तो ये माइनस ई उधर जाके प्लस हो जाएगा, यस सर, हमेशा ऐसा कर लो, तो टू प्लस ई हो जाएगा, ठीक है।
और अगर आपको याद हो तो हमने do this में यही तो पढ़ाया था आपको एक्टिविटी में, F plus V is equals to हमने ई प्लस टू ही तो पढ़ाया था आपको, याद है? F plus V is equals to E plus two लिखो या टू प्लस ई लिखो, बात क्या है, सेम है, ठीक। तो नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे, ध्यान से चेक करो, F plus V is equals to two plus E को हम ई प्लस टू लिख सकते हैं, यस सर लिख सकते हैं, वैल्यू लगा दो अभी पता चल जाएगा। एफ कितना है, एफ है ट्वेंटी और प्लस वी कितना है, वी है आपका ट्वेल्व, ठीक, is equals to E plus two, yes sir, okay. Now अब मैं इसको इधर सॉल्व कर रहा हूँ। Now twenty plus twelve कितना होता है, थर्टी टू होता है मेरे ख्याल से, यस सर होता तो है, twenty plus twelve thirty two होता है, yes sir, is equals to E plus two. अब सुनो बच्चों, प्लस टू को इधर भेजोगे, यस सर, तो थर्टी टू और प्लस टू लेफ्ट में आएगा तो माइनस टू हो जाएगा, इज इक्वल्स टू में ई बचेगा, थर्टी टू माइनस टू कितना होता है थर्टी, यानी कि thirty is equals to E, यानी कि ई की वैल्यू कितनी आ रही है, थर्टी आ रही। तो इस तरीके से एजेस कितने हो गए स्टूडेंट्स आपके, थर्टी हो गए, ओके। तो इस कॉलम में हम क्या फिल कर देंगे, थर्टी, इस तरीके से। So this is your answer, note कर लीजिए। Now students लेते हैं क्वेश्चन नंबर एट। कह रहा है कहना polyhedron have ten faces, twenty edges and fifteen vertices. क्या कोई ऐसा पॉलीहेड्रन है जिसमें फेस की वैल्यू कितनी है, टेन, तो एफ की वैल्यू कितनी है, एफ का मतलब फेसेस, ठीक, टेन फेसेस है, ठीक, ट्वेंटी एजेस है, यानी कि ई की वैल्यू कितनी है बच्चों यहाँ पर ट्वेंटी है, ठीक। उसके बाद वर्टिसेस कितने हैं आपके, फिफ्टीन है, तो V, V for vertices, okay, V का मतलब कितना है, वी का वैल्यू फिफ्टीन। अब सुनो बच्चों, देखो ये पॉलीहेड्रन तभी पॉसिबल होगा जब ये यूलर फॉर्मूला को सेटिस्फाई कर रहा होगा। यूलर फॉर्मूला क्या होता है आपका, यूलर्स फॉर्मूला क्या होता है बच्चों, पढ़ाया था आपको, यूलर्स फॉर्मूला क्या था ये, ये था आपका F plus V is equals to E plus two बोल दो आप, या इसको ऐसे भी याद किया जाता है क्या, ध्यान से चेक करें, ये टू को हम लेफ्ट में, सॉरी टू को कह रहा हूँ, ई को हम लेफ्ट में लेके आएंगे, ठीक है, ये प्लस ई को लेफ्ट में लेके आते थे तो आपने ये पढ़ा होगा एफ प्लस we, फिर ई लेफ्ट में आएगा तो माइनस हो जाएगा, minus E is equals to two. तो ये यूलर्स फॉर्मूला है, यानी कि कहने का ये मतलब है कि आप इसका लेफ्ट हैंड साइड निकाल के देखो, F plus V minus E करके देखो, अगर टू आ रहा है तब यूलर फॉर्मूला सेटिस्फाई होगा, अदरवाइज नहीं होगा। आइए जरा हम चेक करते हैं। तो हमने क्या किया, F plus V minus E की वैल्यू चेक करने जा रहे हैं, ठीक। तो एफ कितना है, टेन है, तो एफ की जगह आपने क्या लिखना है, टेन, फिर ये वाला प्लस यहाँ पे कॉपी कर देंगे, वी की जगह कितना लिखेंगे, वी कितना है, फिफ्टीन है, है ना, तो वी की जगह फिफ्टीन, फिर ये वाला माइनस कॉपी कर देंगे, ई की जगह कितना लिखोगे, ई की जगह ट्वेंटी लिखोगे। चलो सॉल्व कर लो, टेन प्लस फिफ्टीन कितना होता है, ये दोनों मिलके आपको दे देंगे ट्वेंटी फाइव और माइनस ट्वेंटी। अब बताओ बच्चों कितना आ रहा है, ट्वेंटी फाइव माइनस ट्वेंटी तो फाइव होता है, which is not equal to two, ऐसे लिखेंगे। इसको क्या पढ़ते हैं, इस सिंबल को क्या पढ़ते हैं, इस सिंबल को हम पढ़ते हैं not equal to, ठीक है, इक्वल टू लगा के, इक्वल टू लगा के ऐसे कट कर दोगे तो इसको हम क्या पढ़ेंगे, not equal to, not equal to. तो हमारा तो आंसर क्या आ रहा है, F plus V minus E करके कितना आ रहा है, 5। हम बोलेंगे which is not equals to 2, यानी कि 5 is not equals to 2। भाई पूरी दुनिया को पता है 5 2 के इक्वल नहीं है, तो इस तरीके से लिख दिया, यानी कि 2 नहीं आ रहा है, तो हम लिखेंगे हेंस, हेंस नहीं, since Euler formula is not satisfied. अगर 2 आ जाता तो ये पॉलीहेड्रन पॉसिबल होता, तो हम लिखेंगे सिंस, सिंस यूलर्स, ये आंसर लिखेंगे ऐसे एग्जाम में, Euler's formula is not, is not satisfied, okay, hence this polyhedron is, या this solid figure भी पूछ सकता है, this polyhedron is not possible, यानी कि ऐसा कोई पॉलीहेड्रन पॉसिबल नहीं हो सकता है जिसमें 10 फेसेस हों, 20 एजेस हों और 15 वर्टिसेस हों। ओके स्टूडेंट्स, इसको नोट कर लीजिए, सॉल्व कर लीजिए। नाउ स्टूडेंट्स, ये चैप्टर हमारा कंप्लीट हो गया है, तो मिलते हैं किसी और चैप्टर के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए, ऑल द बेस्ट।